और देखो एक बात ये है, भागवत जी में प्रसंग आता है कि जब तृणाव्रत श्री कृष्ण को लेकर के उड़ा तो किसी को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, इतनी धूल आंधी चल रही थी। तब कृष्ण भगवान ने क्या किया कि अपना वजन बढ़ाया। भगवान ने जगह जगह ये लीलाएं की, कहीं अपना वजन बढ़ाया, कालिया नाग ने जब पकड़ा तो अपना आकार बढ़ाया। तो ये श्री कृष्ण ने प्रेरणा दी है। जो साधक यहाँ बैठे हैं उन्होंने श्री आशा रामायण का पाठ किया होगा तो एक बात पढ़ी होगी, देखा किसी ने सोचा डाकू, लाए लाठी भाला चाकू, दौड़े चीखे शोर मच गया। गुरुदेव बैठे थे ध्यान में, तो कुछ लोगों ने, सबकी अपनी अपनी दृष्टि होती है, व्यक्ति दृष्टि के द्वारा देखता है इतना ही नहीं, दृष्टि के द्वारा वो दृश्य का निर्माण भी कर लेता है। सबकी अपनी अपनी दृष्टि होती है, रजोगुणी की अपनी, तमोगुणी की अपनी। तो जैसे श्री कृष्ण मथुरा में गए तो चाणूर मुष्टिक को कुछ दिखे, कंस को काल दिखे, किसी को कुछ, किसी को कुछ, सब अपनी अपनी दृष्टि से देख रहे थे। विकृत दृष्टि होती है तो विकृत दृश्य का निर्माण करती है, पर पवित्र भक्ति भाव वाली दृष्टि होती है तो कल्याण करती है। गुरु की कृपा, गुरु का आशीर्वाद जो बरस रहा है, फूल को कहना नहीं पड़ता सुगंध दे, दिए को कहना नहीं पड़ता रोशनी दे, सूर्य को कहना नहीं पड़ता किरणें दो, पर वो दे रहे हैं। ये उनकी कृपा है, अपना आशीर्वाद बरसा रहे हैं। धुलिया है महाराष्ट्र में, धुलिया, वहाँ एक स्कूल है, हाई स्कूल, राजीव गांधी विद्यालय उसका नाम है। वहाँ के प्रधानाचार्य पर कुछ ऐसे आरोप लगे तो बेचारे को वो पद छोड़ना पड़ा। तो बड़े दुखी हो गए, सिर पे बढ़ गया कर्जा, आत्महत्या करने को जा रहे थे। तो एक दोस्त मिल गए, उन्होंने कहा कि भले जाओ, मैं रोकता नहीं हूं, पर एक बार चलो सत्संग में, धुलिया में बापूजी का आगमन हुआ है, आप सुन के भले चले जाना।
मित्र की बात मानकर आए, सत्संग सुना तो हृदय को छूकर आती हुई कल्याणकारी वाणी उनके हृदय को छू गई और उनको हुआ कि अरे मैं क्यों अपना जीवन खराब करूं। गोरखनाथ जी ने कहा, मरो है जोगी मरो, मरो मरण है मीठा, पर उस विध मरो जिस विध गोरख मरी दीठा। जीव गया और शिव को पाया, जान लिया हूं शांत निरंजन, लागू मुझे न कोई बंधन। तो वो सत्संग सुनकर फिर अगले दिन नामदान ले लिया, दीक्षा ले ली। अग्नि पुराण में आता है, अग्नि देवता वशिष्ठ जी को कहते हैं कि हे महापुरुष, मैं एक निवेदन करूं कि जीवन में जब भी दीक्षा ली जाए तो तत्वज्ञानी गुरु से ली जाए, क्योंकि और कोई अगर मंत्र देता है तो वो केवल प्रोक्ता वर्णास्तु केवलम, वो केवल वर्ण अक्षर है, उससे जीवन में परिवर्तन नहीं आता। पर तत्वज्ञ गुरु देते हैं तो वो जागृत मंत्र होता है, वो कल्याण कर देता है। तो ऐसे गुरुदेव से मंत्र लेकर जप शुरू किया और थोड़ा ज्यादा करते थे, दस माला से भी ज्यादा। तो मंत्र किसे कहते हैं? मननात् त्रायते यस्मात्। तो उनको प्रधानाचार्य का पद भी उसी स्कूल में, अभी भी बड़ी स्कूल है, वहां है वो, कर्जा भी उतर गया, सब ठीक हो गया। एक सज्जन डूंगरपुर में है, ज्योतिष विद्या के जानकार हैं। उनका भांजा पढ़ने लिखने में कमजोर था। उन्होंने उसके ग्रहों की उसकी स्थिति देखी, जन्म पत्री देखी, कहा कि बच्चा ऐसा ही रहेगा कमजोर पढ़ने में। पर माँ को लगन लगी कि मेरा बेटा सफल आदमी बने। माँ ने दिला दिया सारस्वत्य मंत्र। जब वो निन्यानवे प्रतिशत से पास हुआ, विवेक नाम का लड़का डूंगरपुर के पास रहता है, तो उसके मामा ने फिर उसकी जन्मपत्री देखी तो गणित लगाया कि ये जप के प्रताप से इसकी ग्रहों की स्थिति सुधर गई, बदल गई। तो गुरु गीता में जो एक श्लोक आता है, भगवान शिव जी का वचन है, असिद्धम साधयेत कार्यम नवग्रह भयापहम। नवग्रहों का भय दूर हो जाता है। तो सत्संग से शिक्षा मिल गई तो कैसा वो प्रधानाचार्य आत्महत्या करने जा रहे थे, और अभी फिर अभी सूरत के आश्रम में शिविर में आए थे तो बता रहे थे।
सत्संग से कितना लाभ हो गया उनको। तो सबकी अपनी अपनी दृष्टि थी, पर जब गुरुदेव की आंख खुली, शोर मचा, लाए लाठी भाला चाकू मछुआरे लोग आए, तो वर्णन हम पढ़ते हैं, एक दृष्टि देखे सभी, एक दृष्टि थी। तो श्री कृष्ण जो वजन बढ़ाते हैं या आकार बढ़ाते हैं, वो ये, ये संकेत गुरुदेव ने अपने जीवन में प्रत्यक्ष कर दिखाया है। वजन बढ़ाना, आकार बढ़ाना माने देह भाव को विलीन करके ब्रह्म भाव बढ़ाना। तो वो लोग जो चाकू और भाला लेकर आए थे वो चरणों में गिर पड़े। ये ब्रह्म भाव, ब्रह्म दृष्टि। वजन बढ़ाया तो तृणाव्रत मर गया। ब्रह्मा जी कहते हैं अथर्ववेद की मुंडक उपनिषद में कि जो इस प्रकार संध्या के समय अपने तत्वज्ञ गुरु की निष्काम भाव से पूजा कर ले तो उसका दोबारा जन्म नहीं होगा। शुक्र में तदति वर्तंती धीरा। और अगर सकाम भाव से पूजा करे तो उसके मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं। एक सचिन नाम का लड़का दिल्ली में बहुत सेवा करता, पर कुछ समय तक वो मुझे दिखा नहीं। एक बार उसकी माँ मिल गई, मैंने पूछा माताजी वो आपका बेटा नहीं दिखता? बोले उसका लीवर खराब हो गया है, मैं क्या करूं, बहुत दुखी हूं, बहुत इलाज कराए, ठीक नहीं हो रहा है। मैंने कहा माताजी आश्रम का लीवर टॉनिक है, आप उसको दो, और वटवृक्ष जहां शक्तिपात किया गुरुदेव ने वहां से परिक्रमा करके जल ले जाओ, गुरु मंत्र जप करके जल में देखो, वो जल दो, और वो लीवर टॉनिक जो आश्रम की औषधि वो दो। तो वो बोले कि अरे मैं तो भूल ही गई थी उस औषधि के बारे में। वो ले जाकर बेटे को वो शुरू कराया। मैं पता मेरे पास है, दिल्ली में यमुना पार एरिया में वो लोग रहते हैं। वो लड़का ठीक हो गया, शरीर पहले की अपेक्षा बढ़िया हो गया, लीवर भी ठीक, और अब तो उसकी शादी भी हो गई, सुखी है। वो जल पिलाया ना, क्योंकि अब असंख्य लोग आते हैं, हर व्यक्ति चाहता है मेरी गुरुजी से बात हो जाए। गुरुदेव ने वहां शक्तिपात कर दिया कि वहां परिक्रमा करके थोड़ी देर जप करे, प्रार्थना करे। प्रार्थना बड़ा काम करती है। प्रार्थी और प्रार्थ्य के बीच की दूरी को खत्म कर देती है। दूरी कहां रही? द्रौपदी और श्री कृष्ण के बीच खत्म हो गई ना। कहां हस्तिनापुर, कहां द्वारिका, दूरी मिट गई।
तो एक तो ये, और दूसरा पुंडलिक था ना, उसने ठान लिया था, मानो तैत्तिरीय उपनिषद का वचन के मातृदेवो भव पितृदेवो भव, ये उपनिषद का वचन उसने मान लिया, ऋषियों का मान लिया। तो उसके माता पिता में शक्ति नहीं थी, पर उपनिषदों का वचन मान लेने से पुंडलिक को शक्ति प्राप्त हो गई। रावण में शक्ति नहीं थी दैवी, पर मंदोदरी ने ऋषियों का वचन माना कि पतिव्रत धर्म का पालन करना चाहिए, तो ऋषियों के वचन का पालन करने से मंदोदरी को शक्ति प्राप्त हो गई, सती वृंदा को प्राप्त हो गई। तो ये जो हम उपनिषद की बातें या गीता की, शास्त्र की, ये मानने से कल्याण होता है, ये प्रत्यक्ष प्रमाण है। गुरु की सेवा की सत्य कामने, ये सामवेद की छांदोग्य उपनिषद के चौथे खंड में कथा आती है कि वो गया था ब्रह्मज्ञान लेने पर, गुरु की सेवा, गुरु ने कहा ये करो, वो किया तो उसको भगवान का साक्षात्कार हो गया। तो जो ये वचन अपने हितैषियों के मानते हैं वो बड़े ते भागी सुख सुजस के, राम जी ने कहा। जब लक्ष्मण जी ने कहा कि मैं राम राज्य होने दूंगा, राम वनवास नहीं होगा, धनुष बाण जो हमने रखा है ना प्रभु, ये कोई श्रृंगार का साधन नहीं है, ये किस दिन काम आएगा, मैं भी सबको ठिकाने लगा देता हूं। तब राम जी ने कहा, लक्ष्मण, वाल्मीकि रामायण में है कि कोई नित्य वस्तु हो तो उसके लिए तुम कुछ करो, ये कुछ नित्य नहीं है तो तुम उसके लिए क्यों इतना जोर मारते हो, छोड़ो। उचित अनुचित विचार तजी, जे पालही पितु बैन, ते भागी सुख सुजस के, बसाई अमरावती है ना। वो सुख के और सुजस के भागी हो जाते हैं जो उचित अनुचित छोड़कर अपने पिता के वचन माने। और गुरु परम पिता है। अर्जुन ने भगवान कृष्ण को गीता में पिता कहकर बुलाया है। पितासि लोकस्य चराचरस्य त्वमस्य पूज्यश्च गुरुर्गरीयान। आप पूजनीय हैं, आप वंदनीय हैं, आपका प्रभाव अप्रतिम है, किसी से तुलना नहीं हो सकती, आप ऐसे हैं।
और श्री कृष्ण भगवान स्वयं क्या कहते हैं? कृष्ण भगवान स्वयं कहते हैं, सर्वदेवमयो गुरु, सभी देवों का वास गुरु में है। पर लोगों को सबको इस बात का अनुभव नहीं हो सकता, नहीं हो पाता है सबको। सूरज उदय रोज होता है, पर उल्लू के पास आंख नहीं है वो देखने की। देखो, जैसे परमात्मा दृश्य नहीं है, ऐसे गुरु भी दृश्य नहीं है। परमात्मा दृश्य नहीं हो सकते, ऐसे गुरु भी दृश्य नहीं हो सकते। गुरु का जो गुरुत्व है, हम बाहर से तो बोले मैंने गुरु जी का दर्शन कर लिया, परंतु गुरु का जो गुरुत्व है उसका दर्शन कहाँ हो पाता है? न हो पाने के कारण ही कभी-कभी शिष्य के मन में गुरु के प्रति कुछ और भाव आ जाता है, विभाव आ जाता है, दुर्भाव आ जाता है। जैसे वो सोवियत रूस का विज्ञानी क्रिलियान, उसने हाई फ्रिक्वेंसी फोटोग्राफी विकसित की, जिसके द्वारा व्यक्ति का चित्र आए पर उसके साथ-साथ उसकी कैसी आभा, कैसी ऑरा है, उसका चित्र आ जाए। तो उस कैमरा के द्वारा गुरुदेव को प्रार्थना करके कलकत्ता में वो तस्वीर ली गई हाई फ्रिक्वेंसी फोटोग्राफी द्वारा। तो वो लोग दंग रह गए और उन्होंने बाद में बताया, हमने अध्यात्म जगत की एक हजार बड़ी-बड़ी हस्तियों के चित्र लिए, पर ऐसी ऑरा, ऐसी आभा हमें केवल गुरुदेव के चित्र में देखने को मिली है। परंतु केवल उसकी पकड़ में भी नहीं आएगा, क्योंकि तत्वज्ञ महापुरुष का प्रभाव ब्रह्मांड व्यापी होता है, साधारण आदमी नहीं समझ पाएगा। फूल की तस्वीर ले सकते हैं, सुगंध की कैसे लेंगे? धरती की तस्वीर ले सकते हैं, पर धरती में जो रस है, जो मिर्ची को तीखा करता है, गन्ने को मीठा करता है, उसकी तस्वीर कैसे लेंगे? शहद की तस्वीर ले सकते हैं, मिठास की कैसे लेंगे? वीणा की तस्वीर ले सकते हैं, हारमोनियम की तस्वीर ले सकते हैं, पर जब उसको बजाते हैं और उसमें से जो संगीत की ध्वनि निकलती है, उसकी तस्वीर कैसे लेंगे? सूर्य की तस्वीर कोई खींच ले, पर सूर्य की किरणों में जो शक्ति है उसकी तस्वीर कैसे लेंगे? उसी प्रकार गुरु की तस्वीर ले सकते हैं, पर सदगुरु में जो गुरुत्व है उसकी तस्वीर कौन ले सकता है, कैसे ले सकता है?
तो वो वो समझ न होने के कारण कभी-कभी व्यक्ति गुरु से विमुख होता है, गुरु के वचनों की उपेक्षा करता है, पर फिर भी गुरु ऐसे धैर्यवान होते हैं कि अपनी करुणा कृपा बरसाते ही रहते हैं। जैसे सूर्य का प्रकाश मुसलमानों को भी मिलता है, हिंदुओं को तो मिलता है, ईसाई सबको मिलता है। उड़ीसा में जब बाढ़ आई थी ना, तो कितने लोग बेचारे डूब गए थे और वहां बीमारी फैली थी, इतने लोगों के मरने के कारण ढाई लाख तो पशु मर गए थे बेचारे, महामारी फैली थी। और गुरुदेव ने यहाँ से तो व्यवस्था पक गए धनराशि लेकर, पर बापूजी से स्वयं रहा न गया और वे भी पहुंच गए उधर। तो गुरुदेव को आया हुआ देखकर उड़ीसा के मुख्यमंत्री भी आ गए कि बापूजी पधारे अहमदाबाद से, और 130 अन्न क्षेत्र चलाए गए। बड़े सुंदर ढंग से वो सेवा कार्य संपन्न हो गए। और फिर गुरुदेव ने वहां आदेश दिया कि ऐसा नहीं कि भाई कोई मुसलमान है तो उसकी सेवा न हो, कोई भी आ जाए, सब खाएं। अन्न क्षेत्र में 130 अन्न क्षेत्र चले, सबका भला हो, सबका मंगल हो। योग वशिष्ठ में आता है कि उनके जैसा उदार और कौन होगा, ज्ञानवान महापुरुष दया की खान होता है, खान। उनके कोप के पीछे भी कृपा छुपी होती है, पर दिखती नहीं है। जैसे कुंभार होता है वो मिट्टी के घड़े को टकोर मारता है, पर एक हाथ भीतर से रखता है। भीतर हाथ क्यों रखता है? कि अभी न टूटे, मैं टकोर मारूं टूट न जाए। और टकोर क्यों करता है कि कभी न टूटे। हकीकत में गुरु की चोट शिष्य की खोट निकालने के लिए होती है, परंतु अंदर वाला हाथ दिखता नहीं है। जब अंदर वाला हाथ दिख जाए तो शिष्य कृतज्ञता से भर जाए, अहोभाव से भर जाए, और गुरु के प्रति जो कृतज्ञता उसके दिल में जगेगी वो उसकी अज्ञता को मिटाएगी। ऐसी महिमा है। तो ये ब्रह्मा जी का वचन है, और ब्रह्मा जी का वचन कोई ऐसा ही नहीं हो सकता। उपनिषद की बात वचन पुंडलिक ने मानी तो भगवान विट्ठल प्रकट हो गए, और अभी तक मंदिर उनकी खबर दे रहा है पंढरपुर का। मंदोदरी ने उपनिषद की बात मानी तो उसको शक्ति प्राप्त हुई, वृंदा को हुई। और हम देखो ना अभी कितनी शांति है यहां पर।
तुलसीदास जी ने तो कहा कि गुरु कृपा के सागर हैं, परंतु गुरु का आश्रम भी सागर है। किसी ने पूछा, आश्रम सागर कैसे, वहां तो कोई पानी है नहीं। तुलसीदास जी बोले, आश्रम सागर शांत रस, पूर्ण पावन पाथ। आश्रम जो है गुरु का, उसमें शांत रस रूपी जल है, शांति प्राप्त होती है। तो अहमदाबाद शहर है, कोई जाए देखे वहां है शांति। और जो सज्जन अभी शहर में से आए होंगे तो उन्होंने आश्रम की एरिया में प्रवेश करते ही शीतलता का एहसास किया होगा कि हाश, कहाँ आ गए हम। ये ऐसी पवित्र भूमि पर संध्या वंदन करना, प्राणायाम करना, ब्रह्मा जी कहते हैं, और निष्काम भाव से पूजा कर ले तो दोबारा जन्म नहीं होगा। सकाम भाव से करे तो मनोरथ पूरा हो जाएगा। और कईयों के हुए आपको सुनकर आश्चर्य लगेगा कि नासिक में शिवरात्रि के पर्व पर एक परिवार के लोग मिले, वो बोले कि शादी के 40 साल के बाद हमको गुरुजी के आशीर्वाद से बेटा हो, बच्चा मैंने देखा। असंभव भी संभव हो जाता है। इसलिए गुरु के दर्शन करना अच्छी बात है, पर गुरु के दर्शन में डूबना ये और भी अच्छी बात है। गुरु की उपस्थिति में डूबे हम, ये और भी अच्छी बात है। और उसके लिए उन्हीं को प्रार्थना करें। उपाय भी वही, उपेय भी वही। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। इसी से हम लोगों की बुद्धि भी सात्विक होगी। सात्विकोपासया सत्वम ततो धर्म प्रवर्तते। सत्व संपन्न गुरु की उपासना की जाती है तो भगवान कृष्ण कहते हैं फिर उसकी प्रवृत्ति धर्ममय होती है, उसका कल्याण हो जाता है।
नहीं तो बुद्धि कैसी होगी, खुद भी परेशान दूसरों को भी परेशान। एक आदमी बैठा दिल्ली से बस में गाजियाबाद जाने के लिए, कंडक्टर को कहा कि शाहदरा आए तो बताना। बार बार रट लगा दी, शाहदरा आए तो बताना। जब शाहदरा आया तो कंडक्टर भूल गया उसको बताना, बस निकल गई आगे। उसने फिर आवाज़ दी, शाहदरा आए तो बताना। कंडक्टर बोला कि वो तो गया पीछे। तो गुस्से में आ गया कि मैंने पहले कहा था, अब गाड़ी पीछे लो। पैसेंजरों ने भी कहा कि हाँ भाई ये तो कह रहा था, पीछे ली। शाहदरा आया, बोले उतरो। वो आया, बैठ के एक दवाई ली और पानी लेकर पिया, बोले अब बस चलाओ, आपको उतरना नहीं है? बोले नहीं। तो शाहदरा आए बताना कह रहे थे। बोले मैं दिल्ली से डॉक्टर से दवा लेकर चला ना, तो डॉक्टर बोले अगला डोज शाहदरा आने पर लेना, इसलिए मैं कह रहा था शाहदरा आए तो बताना। अच्छा मेरे को तो गाजियाबाद जाना है। तो जिसके जीवन में गुरु नहीं, सत्व संपन्न गुरु की उपासना नहीं, तो आदमी फिर ऐसा भी हो जाएगा। पर सत्व संपन्न गुरु की उपासना है, भक्ति है, मंत्र है, तो वो विद्यार्थी विवेक बोले ये तो ऐसा ही रहेगा, पढ़ने में कमजोर। पर निन्यानवे प्रतिशत किसको बोलते हैं? बोले ग्रहों की स्थिति बदल गई। तो अभी फिर से थोड़ा दो, दोनों नथनों से श्वास लेकर रोकेंगे, मन में थोड़ा जप करेंगे और धीरे धीरे छोड़ेंगे। दोनों नथनों से गहरा श्वास लें।